नमस्कार दोस्तों, ये है TVS Radeon 110 BS6। इसमें तीन वेरिएंट आते हैं, 10 कलर का ऑप्शन मिलता है और आप देख रहे हैं TVS Radeon का base variant star light colour के साथ। तो आज इस वीडियो में बात करेंगे कि क्या TVS Radeon Splendor plus से अच्छी है, क्योंकि इन दोनों का जो प्राइस है वो लगभग बराबर है और इसके फीचर्स क्या हैं, माइलेज क्या है, ऑन रोड कीमत कितनी है, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसके फ्रंट से। तो यहाँ पर आपको ग्लॉसी फिनिश में वाइजर मिल जाता है, जिसके ऊपर TVS का लोगो दिया है 3D में, और यहाँ पर आपको क्रोम का एलिमेंट देखने को मिल जाता है जो कि काफ़ी अट्रैक्टिव लग रहा है। और इसके साइड में आपको बल्ब वाले इंडिकेटर मिल जाते हैं जिसमें नॉर्मल बल्ब दिए गए हैं। और यहाँ पर आपको हेलोजन हेडलैम्प मिल जाती है जिसके अंदर 35 वाट का बल्ब दिया गया है। और इसकी हेडलैम्प के नीचे की साइड में आपको LED DRLs मिल जाती हैं। अब दोस्तों मैं आपको इसकी हेडलाइट को जलाकर दिखा देता हूँ। तो यहाँ से आप इसकी रोशनी को देख सकते हो, काफ़ी अच्छी रोशनी मिल जाती है। और नीचे की साइड में आप इसकी DRLs की रोशनी को भी देख सकते हो। अब चलते हैं इसके नीचे की साइड में। तो इसका जो फ्रंट वाला मडगार्ड है वो ग्लॉसी फिनिश में दिया गया है और यहाँ से आप इसके फ्रंट वाले टायर की ग्रिप को देख सकते हो। और इसके मडगार्ड के साइड में आपको रिफ्लेक्टर मिल जाते हैं। और इसका जो फ्रंट वाला टायर साइज है वो दो पचहत्तर अठारह का दिया गया है। इसमें आपको TVS कंपनी के टायर मिल जाते हैं। और यहाँ पर आपको जो है सिंक्रोनाइज्ड ब्रेकिंग सिस्टम मिल जाता है। इसकी आगे और पीछे की दोनों ब्रेक एक साथ काम करती हैं। और इसके सस्पेंशन की बात करें तो इसमें आपको telescopic oil damp shock absorber type के सस्पेंशन मिल जाते हैं। अब बात कर लेते हैं इसके मीटर कंसोल की। तो इसमें आपको ओडोमीटर, स्पीडोमीटर और फ्यूल मीटर एनालॉग में दिया गया है, जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हो। और इसकी जो मीटर की क्वालिटी है काफ़ी अच्छी दी गई है। यहाँ पर आपको जो है इकोनॉमी जोन और पावर मोड मिल जाता है। यहाँ पर आपको टर्न सिग्नल इंडिकेशन और गियर न्यूट्रल लाइट और यहाँ पर आपको फ्यूल मीटर और यहाँ पर आपको साइड स्टैंड इंडिकेशन लाइट और इंजन माल फंक्शन लाइट देखने को मिल जाती हैं। और यहाँ पर आपको क्रोम की हैंडल बार रॉड दी गई है। और इसके जो साइड मिरर हैं वो काफ़ी नॉर्मल दिए गए हैं डिज़ाइन के हिसाब से। और इसके स्विचेस की बात करें तो काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी के स्विच मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको passing switch, low beam, high beam switch, indicator और हॉर्न का स्विच मिल जाता है। अब इसके दूसरी साइड में चलें तो यहाँ भी आपको जो है मेन हेडलाइट का स्विच मिल जाता है। और यहाँ पर आपको जो है नीचे की साइड में सेल्फ का स्विच देखने को मिल जाता है जो कि काफ़ी अच्छा दिया गया है। अब इसकी साइड प्रोफाइल की बात करें तो यहाँ पर इसका जो कलर कॉम्बिनेशन है वो काफ़ी अट्रैक्टिव दिया गया है। और इसके फ्यूल टैंक के ऊपर TVS का ब्रांडिंग मिल जाती है जो कि 3D में लोगो है। और यहाँ पर आपको ग्राफिक्स भी मिल जाता है। यहाँ पर आपको टैंक पैड भी मिल जाते हैं रबड़ के। और यहाँ पर आपको ETFI की ब्रांडिंग मिल जाती है इको थ्रस्ट की, जैसा कि इसमें फ्यूल इंजेक्शन सिस्टम है। यहाँ पर आपको radeon की 3D में लोगो मिल जाता है विद ग्राफिक्स के साथ में। अब बात करें इसकी सीट क्वालिटी को लेकर तो इसकी जो सीट क्वालिटी है इस सेगमेंट की किसी भी बाइक में आपको इस तरह की सीट नहीं मिलेगी जैसा कि आपको इस बाइक में मिली है। काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी की सीट मिल जाती है। और यहाँ पर आपको जो है लेडीज पिलियन के लिए आपको जो है एक हुक मिल जाता है पकड़ने के लिए और सामान लटकाने के लिए भी। और चलते हैं दोस्तों पीछे की साइड में, तो यहाँ पर आपको ड्यूरा लाइफ का स्टिकर देखने को मिल जाता है। और इसके पीछे वाले टायर के साइज़ की बात करें तो यहाँ पर आपको तीन डबल जीरो अठारह का टायर साइज़ मिल जाता है, ब्लैक कलर के एलॉय व्हील्स मिल जाते हैं और इसमें आपको five step adjustable hydraulic shock absorber type के सस्पेंशन मिल जाते हैं, जिसको आप अपने वेट के हिसाब से एडजस्ट भी कर सकते हो। और इसके रियर में आपको 110 mm की ड्रम ब्रेक का ऑप्शन मिल जाता है। और इसके पीछे की साइड में चलें तो यहाँ पर आपको जो है एक ग्रैब हैंडल मिल जाता है, जिसके ऊपर आप सामान भी रख कर ले जा सकते हो, जो कि काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी का है। और इसके पीछे की साइड में आपको जो है टेल लैम्प मिल जाती है, जो कि बल्ब के साथ दी गई है, जिसके ऊपर Tvs का लोगो भी दिया गया है। और इसकी जो टेल लैम्प है वो काफ़ी अच्छी डिज़ाइन की गई है। और इसके साइड में आपको और नॉर्मल बल्ब वाले इंडिकेटर देखने को मिल जाते हैं दोस्तों। इसके दूसरी साइड में भी आपको Tvs का 3D में लोगो, ग्राफिक्स और टैंक पैड देखने को मिल जाता है। इसके फ्यूल टैंक की कैपेसिटी 10 लीटर की दी गई है और यहाँ भी आपको radeon का 3D में लोगो और ड्यूरा लाइफ का स्टिकर दिया गया है। इसके पीछे की साइड में एक ब्लैक कलर का साड़ी गार्ड दिया गया है। और इसके चैनसेट कवर की बात करें तो इसमें आपको जो है प्लास्टिक का चैनसेट कवर मिल जाता है, जो कि काफ़ी मजबूत है। बिल्ड क्वालिटी के हिसाब से यहाँ पर एडजस्टेबल फुटरेस्ट मिल जाता है और यहाँ पर एक साइड स्टैंड और मैन स्टैंड मिल जाते हैं। और यहाँ पर 180 mm की ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है, जो कि स्प्लेंडर प्लस से काफ़ी ज़्यादा है। और यहाँ पर आपको फोर गियर का मैनुअल सेटअप और यहाँ पर आपको Tvs की ब्रांडिंग मिल जाती है इसके इंजन के ऊपर। और यहाँ पर आपको जो है डुअल कलर में इंजन मिल जाता है और यहाँ पर आपको जो है क्रैश गार्ड और सिंगल हॉर्न मिल जाता है। इसके इंजन और पावर की बात करें तो इसमें आपको 109.7 सीसी का air cooled four stroke Dura Life BS6 FI का इंजन मिलता है। इसकी मैक्सिमम पावर है 8.19 PS की 7350 RPM पर। इसका मैक्सिमम टॉर्क है 8.7 Nm का 4500 RPM पर। इसमें आपको फोर स्पीड गियर बॉक्स मिलता है और इसका जो कर्व वेट है वो 116 केजी है। और इसके इंजन के दूसरी साइड से बात करें तो जहाँ भी आपको Tvs की ब्रांडिंग मिल जाती है और गोल्डन और ब्लैक कलर का इंजन दिया है। यहाँ पर आपको ब्रेक पैड मिल जाता है, ब्लैक कलर का एडजस्टेबल फुटरेस्ट मिल जाता है। और जैसा कि यहाँ से आप इसके इंजन की डिज़ाइन को देख सकते हो, यहाँ पर आपको जो है किक स्टार्ट का ऑप्शन भी मिल जाता है, स्पार्क प्लग दिया है। यहाँ पर से आप जो है इसके फ्यूल इंजेक्शन सिस्टम को देख सकते हो। इसमें आपको कार्बोरेटर का ऑप्शन नहीं मिलता है, जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हैं। और यहाँ पर आपको जो है एग्जॉस्ट मिल जाता है, जिसके ऊपर आपको जो है एक क्रोम की प्लेट दी गई है। इसी के नीचे की साइड में आपको जो है कैटलिटिक कन्वर्टर दिया गया है। और यहाँ पर इसके एग्जॉस्ट की बात करें तो यहाँ पर आपको पूरा एग्जॉस्ट है, उसके ऊपर एक क्रोम की प्लेट मिल जाती है। इसके ऊपर जो है क्रोम की प्लेट के ऊपर भी आपको सेफ्टी फीचर्स का ध्यान रखा गया है, जिसकी वजह से आपके जो जूते चप्पल ना जलें। अब दोस्तों बात कर लेते हैं इसके एग्जॉस्ट की। तो अब मैं आपको जो है इसके एग्जॉस्ट का और इसके इंजन का साउंड सुना देता हूं। तो दोस्तों अब हम इस बाइक को स्टार्ट कर लेते हैं। तो जैसा कि दोस्तों बाइक स्टार्ट हो चुकी है, तो यहाँ से आप इसके जो है इंजन का साउंड सुन सकते हो। अब दोस्तों मैं आपको जो है इसके एग्जॉस्ट का साउंड भी सुना देता हूँ। तो आपको जो है इसके इंजन का और इसके एग्जॉस्ट का साउंड कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। यहाँ से आप इसके एग्जॉस्ट का साउंड सुन।
दोस्तों। और जैसा कि आपने इसका जो एग्जॉस्ट का जो नोट कर लिया है साउंड, और दोस्तों इसके जो है फीचर्स की बात करें तो इसमें आपको बहुत सारे फीचर्स दिए गए हैं जो मैंने आपको बता दिए हैं, क्योंकि इस प्राइस रेंज में आपको जो है स्प्लेंडर प्लस में इतने सारे फीचर्स नहीं मिलते हैं। और ये एक काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी वाली एक बेस्ट कम्यूटर बाइक है TVS Radeon. और दोस्तों इसके माइलेज की बात करें तो इसमें आपको पैंसठ से सत्तर किलोमीटर पर लीटर का आसानी से माइलेज मिल जाएगा अगर आप इसको इकोनॉमी जोन में चलाते हैं तो। अब हम बात करें इसके ऑन रोड प्राइस की, तो दोस्तों ये TVS Radeon का बेस वेरिएंट है और इसकी जो ऑन रोड कीमत है वो अस्सी हज़ार छः सौ रुपये है, जो कि हीरो स्प्लेंडर प्लस के I three S model के बराबर ही है। और दोस्तों ये ऑन रोड प्राइस मैंने आपको बताया है BENGAL TVS Birati showroom Kolkata का। शोरूम की सारी डिटेल आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अदर स्टेट वाले बिल्कुल भी टेंशन ना लें, आप मेरे को कमेंट कर देना, मैं आपको आपकी सिटी का TVS Radeon का ऑन रोड प्राइस आपको बता दूंगा कमेंट करके। दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा दें। मैं ऐसे ही नई नई बाइक और स्कूटर की वीडियो आपके लिए लाता रहता हूं। Thank you दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।